तोप 20 नीज इस ब्रोट तो यू बाई ओरा फॉइन जूइलरी इन असोसियेशन विट सिंबासे सेंटर पॉर स्खील डेवलप्मेंट नमस्कार स्वागत आपका इनबी सेन नीज पर आज की टॉप 20 में मैं हूँ आपके साथ भाकिश्री लोग सबाद चुनाओं 2024 से पहले भातिय जनता पार्टी ने दिल्ली के भारत मड़पंबे हुए राश्री अधिवेशन से अपनी रन निती पर काम करना शुरू कर दिया है बीजेपी के राश्री अधिवेशन के दूसरे दिन प्रधानमत्री नरीन रंबोदी ने पार्टी कारी करताओं को संभूधित किया शिवसेना यूबीटी सांसर संजेर राउत ने कहा है कि बीजेपी में जाने वाले लोग आखिरी समय तक हमसे बात करते रहते हैं फिर चले जाते हैं अशुक चवान हमारे साथ बैठेते सीट शेरिंग पर चर्चा हुरी थी और फिर चले गए प्रदान मंत्री नरिन रंबोदी कल जम्मु का दोरा करेंगे पियम लगबग साड़े ग्यारा बजे जम्मु के मौला ना आजाद स्टेडियम में एक सारवज जनिक समारो में 30,500 करोड रुपे से अधिकी कई विकास पर योजनाव का उठखा टन और आधा शिला दिल्ले के मुख्यमंत्री अर्विन केजडिवाल आज भी इडी के सामदे पेश नहीं होगे आपका कहना है कि इडी का समर गैर कारोरी है इडी के समन की वैदता का मामला अब कोड में है कॉंग्रिस नेता जयराम रमेश ने कहा कि आज भारत जोडो न्याय यात्रा का 37 स्वातिन है आज बाबु गंज में कॉंग्रिस अधिक्षय मलिकास जिन खरके और राहुल गांदी एक जन सभा को संभधित करेंगे कॉंग्रिस नेता राहुल गांदी की भारत जोडो न्याय यात्रा आज दोपेहट बाद अमिटी पहुचे की जान न्याय यात्रा का स्वाकत क्या जाएगा वही राहुल गांदी की गांदी नगर के टोल प्लासा के पास जन सभा होगी माराश्चा के नागपुर में छत्रपती शिवाजी माराश की 394 जैनती के जशनक के तौर पर लोगों ने सड़कों पर धोल बचाया और आर्थी की पियम मोदी आज लखनों में उत्रप्रतेश ग्लोबल इन्वेस्स समीट 2030 के चौथे ग्राउंड प्रेकिंग समारों में 14,000 पर योशनाओ का शुभारम करेंगे फसलों के लिए न्यूनितम समतन मुल्य की कानुनी गैरेंटी समेथ विभिनमांगों को लेकर किसानों के दिल्ली चलो मार्श के पेच हर्याना में खाप पंचायतों एवं किसान संगटों ने रविवार को कहा कि यदि उनकी मांगी पूरी नहीं की जाती है तो वे 20 फरवर के पेच प्रदानमते नरिंद्रम्भूती साथ मार्श को राज्य के बारा साथ में मैलाव की राली को संभोधित कर सकते हैं उत्तरा खंड में हल्दानी के बनभूलपुरा इलाके में कर्फ्य में और ठील दी गई है और नैनिताल जिला प्रशासन ने रविवार को बताया कि कर्फ्य अब केवल रात 10 बजे से सुभे 5 बजे तकी रहेगा हिमाचल प्रदेश के बारा जिलों में से साथ जिलों में आज सुभार के लिए भारी से बहुत भारी बारिश होने बरपवारी और ओला वुष्णी के अलापा बिश्णी गिरने तथा तेज हवाय चलने को लिकर रेड अलट जारी किया गया है चंदिकट मेयर चुनाव को लेकर बड़ा खेल हो गया है आपके तीन पार्षद बीजे पी में शामिल होने की बाद नगर निगम में बीजे पी पार्षदों की संख्या बढ़कर सत्रा हो गई है रविवार को लंडन में ब्रिटिश अकैडमी आप फिल्म और टेलिवीजन आर्ट्स यानि बाफ्टा फिल्म अवार्ड होस के एके थे ये अवार्ड बेहती प्रेस्टिजियस पुरसकार बाने जाते हैं ब्रिटिश और इंटरनाशनल सिनिमा में बेस फिल्मों सहीत तमाम कैटिगरी में कलाकारों को समाने क्या जाता है बातिय शेर बजार के लिए नए करुबारी हब्टे की शुरुबात अच्छी तेजी के साथ हुई आईटी शेरों में थोड़ा दबाव था पर बैंक शेरों में बड़त बनी है फानिशेल शेरों में पी अच्छी उच्छाल देखी जारी थी अजय देवगन इन दिनों अपनी मच अवेटेट फिल्म शेतान को लेकर चर्चा में बने वे हैं फैंस इस हॉरर थीलर फिल्म का बेसबरे से इंतिसार करे हैं वही फान्स के एकसाइटमेंट को दो गुना बढ़ानी के लिए मेकर्स ने फिल्म का नया पोस्ट जारी किया है वरुन धवन जल्थी प्रिता बने बाले हैं उन्होंने इंस्टाग्राम पर अपनी पतनी नताशा दलाल की प्रेग्डेंसी की दस्वेर शेर करते वे इस बात की जान करीती है रिदेश देशमुक ने अपनी दूसरी डारेक्शन फिल्म राजा शिवाजी की अनौंसमेंट कर दी है इस फिल्म का निर्देशन रिदेश करेंगे जबकि जनेलिया देशमुक जोती देशबांडे फिल्म की प्रोडिसर है बारत ने राज को टेस्ट मैच को चोती दिन ही जीत लिया है और इंगलेंड को पूरी तरह से धराशाई किया है टीम इंडिया ने मैच जीतने के लिए इंगलेंड को 557 का मुश्किल लक्ष दिया था और जवाब में इंगलेंड ने पूरी तरह खुटने टेक दिये थे और टीम इंडिया को 434 रन से जीत मिली है ये थी आज की टॉट 20 खबरे खबरों का सिलसिला यूही चलता रहेगा आप देखते रहेए इन बिसिन निउस नमस्कार रन्वे सिंग की अपकमिंग फिल्म शक्तिमान देगातार चर्चा में बनी हुई है खबरों की माने तो इस प्रिक्चर की शूटिंग जल्दी शुरू होने वाली है ये थी आज की टॉट 20 खबरे खबरों का सिलसिला यूही चलता रहेगा आप देखते रहेए इन बिसिन निउस नमस्कार